नमस्कर दोस्तों आपको दुश्वाकत आज की इस फ्रेश वीडियो में आज की वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि किस तरह से आप सिंगल कीबोर्ड एन माउस की मद्दे से मल्टिपल कम्प्यूटर या तो मल्टिपल लेप्टोम मैनेस कर सकते हो जैसे कि आपको डिस्प्ल पी दिखा देगा मेरे पांस है वायरलेस किबोर्ड एन माउस तो यह सिंगल कीबोर्ड माउस की मद्दे में मल्टिपल लेप्टोम मैनेस कर आओ तो अगर आप सिखना जाते हो कि किस तरह से पॉस्प्प्ट लेक तो यह सबके बार में जानने के लिए वीडियो दिखते ह सबसे पहले में बात करते हैं अगर आपका सेटम मल्टी डेक्स है यानि कि इस तरह से आपको देखा देगा मेरे पांस दो लेप्टोब है तो दोनों लेप्टोब के लिए अलग-अलग कीबोड और माउस यूज करना पोसिबल नहीं है तो आसकी वीडियो के अंदर में आपक इसके बाद आपको दूसरा लेप्ट है इसका नाम हमने रखा है बी तो इस तरह से आपको समझाना है तो सबसे पहले आपको करना क्या सबसे पहले आपको जाना है यह कमप्यूटर में तो देखिए एक कमप्यूटर में सक्सेस्पूल हैं आचो के सिंपल आपको इस यान की computer B के अंदर तो simple आपको इस computer अंदर भी same process करने हैं simple जाना है Microsoft की official website पर वहां जाके simple आपको यह software डाउन करना इसका नाम है mouse without border तो software डाउन करने के बाद simple आपको same process में install करना install करने के बाद simple आपको इसे open करके रखना है तो देखे हमने दोनों computer में same process कर दियाने की आपको दोनों computer में एकी साथ यह software install करके रखना है आपको जाना पड़ेगा यह computer में इसके बाद simple यहां पर आपको जो skip का button दिखा देगा वहां पर आपको क्लिक करना है इसके बाद आपके सामने इस तरह का window open होगा इसके अंदर आपकी एक security की होगी अब देखे जो आपका primary computer यह आपका primary laptop है इसकी की आपको दूसरे computer के अंदर share करने याण की aid करने होते है इसके बाद आपको B computer का जो screen द दोनों computer successfully connected हो जाए अब देखे यह आपको लिखा कि almost done तो ऐसा आने के बाद आपको क्या करना है simple आपको जाना पड़ेगा फिर से एक computer में वहां जाका आपको simple जो आपका desktop पर आपको select करना है दूसरा इसके बाद आपको apply button पर click करना है जैसे आप apply button पर click करना है तो आपक के दोनों computer एक दूसरे के साथ successfully connected हो चुक है आपको देखे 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 दो laptop की screen तो इसके देखे सबसे पहले जो में computer यानि की laptop एक के अंदर refresh करता हूँ देखे सेम mouse की मुद्धे से और इसके बाद में start but जो start menu open करके आपको देखाता हूँ देखिए जो start menu open हो चुका है आपको mouse तो आपका cursor है वो आपके laptop के जो border के बाहर लेकर जाना है तो आप automatic लिए दूसरे laptop के अंदर आजाओगे इसके देखे इसके अंदर भी में start menu open करके आपको दिखाता हूँ देखे मैं ने windows की press की तो start menu open हुआ इसके बाद में explore open कर लेता हूँ windows e press करके इसके बाद समा जाते हैं पहले वाले laptop के अंदर इसके अंदर में start menu open कर लेता हूँ तो बिल्कुल आसान है और यह बहुत ही amazing हो सकता है कि अगर आपके पांस दो laptop आप एक keyboard की मदर से minus करना चाहते हो तो तो देखे यहाँ आपको देखा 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 मैंने single laptop और मैंने single keyboard और mouse के मदर से दोनों laptop को मैनेस कर रहा हूँ तो बहुत ही आसाने जश्ट आपको इतना ही करना है तो आश्रक्त आपको वीडियो बहुत ही पासने पासने वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए साथो साथ मरेशन को सब करता कि आपको ऐसे helpful वीडियो मिलते है और बेल आइकन को प्र आपको आपको ऊbnते हुआ आपको आपकोई आपकोड़ से लाइकन को से लाइकन को वीडियो बहुत just कि आपकोई आपकोई पर दीजिए भाइकन को सब कासाने को रहा हुत